नमशकार जी मिरा नामे मीनू बताने जा रहे हूँ आपकी किसमत चमका सकती है लॉंग और काली मिर्च लॉंग और काली मिर्च रसोई में खाना बनाने में इस्तमाल किया जाता है लॉंग और काली मिर्च के स्वास्त लाब तो है ही लेकिने इनके जोतिष शास्त्र में भी कई लाव है जिसे करने से आपकी किस्मत भी चमक सकती है जोतिष शास्त्र में परशानियों का समाधान करने के लिए कई उपाई बताए गई हैं जिसमें लॉंग और काली मिर्च के उपाई भी शामिल है जोतिशास के नुसार अगर आप इसी महतपूर कार के लिए जा रहे हैं और चाहते हैं कि सफल हो तो जाने से पहले अपने घर के दुआर पर काली मिर्च रखें और उस पर पैर रखकर चले रहें इससे आपको जरूर सफलता मिलेगी लौंग के इस्तिमाल धन प्राप्ति के लिए भी किया जाता है हनुमान पूजा के दुरान सरसो का तेल लेकर जोत में डाले और उसमें दो लौंग डाल ले इससे हनुमान जी खुश हो जाएंगे और आपको धन लाब होगा जोतिश शास के नुसार काली मिर्च शनी का करण होती है काले कपड़े में काले मिर्च और पैसे बांद कर दान करें इससे शनी का प्रकोप कम हो जाता है यदि आपकी कुण्डी में कोई ग्रह दोश है सनी की साड़े साती चल रही है और बीमार है तो बोजन करते इस भकत कलन नमक और काले मिर्च का ही उप्योग करें इस उपाई से रोग और शोग दूर होंगे साथ बार बजरंग बली का पाट करें उसके बाद हर्मान जी को लड्डू का बोग लगाए और पाँच लौंग पूजा इस्थान में कपूर के साथ जलाएं फिर बसम से तिलग कर लें इससे आपका सत्रू परास्त हो जाएगा धन्यवाद मेदे चैनल को सब्सक्राइब जरून करें